Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, मेरे पास काफी इंक्वायरी इस प्रकार से आ रही थी कि क्या हम अदर State के Semi Government medical college में admission ले सकते हैं और क्या ये कम fees होती है इनकी, और कम fees होती है तो कहां-कहां admission ले सकते हैं, क्या कम Marks पर भी admission ले सकते हैं, तो कहां-कहां क्या पॉसिबिलिटी है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको इसके बारे में बताने वाला हूं। इस वीडियो में हम टॉपिक कवर करेंगे कि क्या हमें कम Marks पर इंडिया में कहीं भी कम fees पर Semi Government medical college में admission मिल सकता है, क्या इंडिया में Semi Government medical college कितने हैं, government medical college में पेमेंट मैनेजमेंट seat कौन-कौन से State में है और इनकी fees क्या है, क्या इन पेमेंट और मैनेजमेंट seat पर अदर State कैंडिडेट admission ले सकते हैं, और कौन-कौन से State ऐसे हैं जहां के private medical college में government seat होती है और क्या उन पर अदर State कैंडिडेट admission ले सकते हैं क्या। तो इन सब के बारे में जो भी आपका कंफ्यूजन है वो मैं सारा दूर करने वाला हूं, क्योंकि आपके हर एक डाउट का सॉल्यूशन करना मेरा दायित्व बनता है। जो कैंडिडेट्स मेरे से जुड़े हुए हैं उनको सही सूचना, समय पर सूचना देना, समय पर हर चीज के बारे में बताना, ये मैं अपना दायित्व समझता हूं। इसी को देखते हुए मैंने बुक पब्लिश की थी कि हर एक स्टूडेंट को इसका फायदा मिले और इसका काफी हजारों स्टूडेंट को फायदा मिला है, हर साल फायदा मिलता है, क्योंकि बुक से हर कोई स्टूडेंट घर बैठे Counseling करवा लेता है। तो एक बार Semi Government medical college के बारे में बताने से पहले मैं आपको इन बुक्स के बारे में बता देता हूं, हो सकता है ये आपके भी काम आए। अगर आप किसी काउंसलर से भी Counseling करवा रहे हैं तो आपको थोड़ा सा Counseling के बारे में नॉलेज होना जरूरी है। तो ये तीन प्रकार की बुक है, MCC, State quota और ayush वेटनरी की। MCC की बुक में चॉइस लिस्ट दे रखी है 2024 के लिए और इसमें round wise, category wise cut off दे रखी है ताकि आप Idea लगा सकते हैं कि आपको इस साल कौन सी कॉलेज मिल सकती है, प्रीवियस ईयर में किस रैंक पर कौन सी कॉलेज मिला था। Central Pool Quota के बारे में भी इनमें समझा रखा है। ऐसे ही State quota की बुक में भी हर एक State के बारे में सब कुछ यहाँ पर समझा रखा है जिसकी आपको जरूरत है। अब ayush और वेटनरी की बुक के बारे में बात कर लेते हैं, तो इनमें भी वो सारी फैसिलिटी है। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। तो इसमें अभी हम बात करते हैं, मैं आपको बताऊं कि क्या हमें कम Marks पर इंडिया में कहीं भी कम fees पर Semi Government medical college में admission मिल सकता है। तो मेरा यहां पर जवाब होगा नहीं। क्यों नहीं? इसके लिए सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि Semi Government medical college क्या होती हैं। क्या होती हैं ये Semi Government medical college. तो मैं आपको बताऊँ कि जिन कॉलेजेस के अंदर जो कॉलेजेस ट्रस्ट द्वारा चलाई जाती हैं, जो कॉलेजेस private होती हैं, लेकिन government का उन पर कंट्रोल होता है, वो होती हैं सेमी government medical college. और इंडिया में दो ही ऐसी कॉलेज हैं जिन पे government का कंट्रोल होता है। ये अग्रसेन अग्रोहा में हरियाणा में स्थित एक कॉलेज है और दूसरा कॉलेज एमजीएम वर्धा महाराष्ट्र में स्थित है। जो अग्रसेन कॉलेज है उसकी 100 परसेंट स्टेट को शेयर होती है और स्टेट के कैंडिडेट ही इस सेमी government medical college में admission ले सकते हैं। हालाँकि इसकी जो कट ऑफ है वो government medical college से भी ज्यादा जाती है, इसलिए अदर स्टेट कैंडिडेट इस पे बिल्कुल भी admission नहीं ले सकते इस सेमी government medical college पे। दूसरी जो सेमी government medical college है वो एमजीएम वर्धा महाराष्ट्र में है, जिसकी 15 परसेंट सीटें all india quota में भी शेयर होती हैं और 85 परसेंट जो सीट्स हैं वो महाराष्ट्र स्टेट के कैंडिडेट्स के लिए हैं। इसमें सिर्फ 15 परसेंट all india quota पर ही अदर स्टेट कैंडिडेट एलिजिबल हैं, लेकिन जो महाराष्ट्र का 85 परसेंट कोटा है उसमें admission नहीं ले सकते अदर स्टेट कैंडिडेट। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि इंडिया में दो ही सेमी government medical college हैं जिनमें अदर स्टेट कैंडिडेट admission नहीं ले सकते। यहाँ पर सिर्फ स्टेट के रहने वाले कैंडिडेट ही admission ले सकते हैं। तो ये मैंने आपको सेमी government medical college के बारे में बताया कि इंडिया में सिर्फ दो ही सेमी government medical college हैं। अब बात करें government medical college में पेमेंट और मैनेजमेंट seat कौन-कौन से State में है और इनकी fees क्या है। तो देखो, राजस्थान, गुजरात और आंध्र प्रदेश तीन ऐसे State हैं जहाँ के government medical college में पेमेंट seat या मैनेजमेंट seat होती है, जहाँ पर उनके स्टेट के कैंडिडेट ही admission ले सकते हैं। इनको लोग सेमी government medical college भी बोलते हैं, लेकिन ये पूर्णतया government medical college हैं। मैं इनको सेमी medical college की कैटेगरी में नहीं रखता और कोई भी नहीं रखेगा इनको, क्योंकि ये पेवर medical college हैं, government medical college हैं यहाँ पर। अब ये जो पेमेंट और मैनेजमेंट सीट्स हैं ये तीन State में, राजस्थान में राजमैस के अंडर 17 कॉलेजेज आती हैं जिनकी fees 11 लाख रुपए सब कुछ मिला के पर ईयर पड़ेगी इस साल के लिए। तो ये राजस्थान स्टेट के कैंडिडेट ही इन पर admission ले सकते हैं। हालाँकि इनमें जो सीटें हैं 15 परसेंट में all india quota में शेयर होती हैं, तो all india quota के तहत 15 परसेंट में तो admission ले सकते हैं, लेकिन 85 परसेंट seat पर राजस्थान स्टेट के कैंडिडेट ही इस पर admission ले सकते हैं। गुजरात स्टेट में G M E R S की 13 कॉलेज हैं, इसमें पाँच कॉलेज all india quota को शेयर होती हैं 15 परसेंट में और बाकी कॉलेजेज स्टेट के लिए हैं, इसमें दूसरे स्टेट कैंडिडेट admission नहीं ले सकते, इसमें सिर्फ गुजरात के डोमिसाइल कैंडिडेट ही admission ले सकते हैं। इनकी जो fees है government कोटा की वो तीन लाख तीस हजार पर एनम है, हालाँकि इनमें मैनेजमेंट fees 18 लाख के नियर बाई है यहाँ पर। अब इसमें कुछ कॉलेजेज म्युनिसिपल एरिया की भी हैं, वो एरिया वाइज हैं गुजरात में, वो लेकिन गुजरात स्टेट के कैंडिडेट ही उस पर एलिजिबल हैं। अब बात करें आंध्र प्रदेश स्टेट में, तो आंध्र प्रदेश स्टेट में पाँच government की सेल्फ फाइनेंसिंग कॉलेज हैं जो पिछले साल ओपन हुई थी। इनकी fees 12 लाख है, यानी कि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के थ्रू इसमें admission होता है। इसमें आंध्र प्रदेश के कैंडिडेट ही admission ले सकते हैं, दूसरे स्टेट के कैंडिडेट इनमें admission नहीं ले सकते। इनकी 12 लाख पर एनम fees है।
तो ये आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि इंडिया में सेमी government के नाम से दो ही कॉलेज हैं, बाकी तीन State में पेमेंट और मैनेजमेंट seat है जिनकी fees बहुत ज्यादा है और वो government की कॉलेजेस हैं और उनमें उसी State के कैंडिडेट ही admission ले सकते हैं, अदर State कैंडिडेट admission नहीं ले सकते। तो Semi Government का यहाँ दूसरे इन तीन State के अलावा जो State बचते हैं वहां उनका चैप्टर ही खत्म है। उनको ये नहीं सोचना चाहिए कि हमें government Semi Government कहीं मिल सकती है क्या कम Marks पे या कहीं कम fees पर, ऐसा उनके लिए सोचना बिल्कुल भी गलत है। अगर उनको कोई इस प्रकार का झांसा देता है कि आपको Semi Government seat दिला देंगे तो वो नुकसान में जा रहे हैं यहाँ पर। अब इनमें बताएं कि क्या इन पेमेंट और मैनेजमेंट जो seat है तीन State में अदर State कैंडिडेट admission ले सकते हैं, तो ये मैंने पहले बता दिया कि इसमें admission नहीं ले सकते। अब कुछ State की private कॉलेजेस हैं, कुछ State में private medical college हैं जिनमें government seat होती है। जैसे बात करें हम कर्नाटक की State की, तो कर्नाटक के private medical college में government seat भी होती है और काफी सारे कर्नाटका के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट government seat को छोड़ के अच्छी private कॉलेजेस में यहाँ admission लेते हैं। हालांकि इनकी fees एक लाख तीस हजार के समथिंग है private कॉलेज में government कोटा में, वैसे इनकी थर्टीन लाख पड़ती है अदर State कैंडिडेट के लिए, लेकिन इन government कोटा की seat पर अदर State कैंडिडेट admission नहीं ले सकते, वो वहां पर जो ओपन seat से पंद्रह परसेंट वहीं admission ले सकते हैं। Other state candidate in Karnataka के government, अ, seat पर जो private medical college हैं उनमें admission नहीं ले सकते। अब बात करें तेलंगाना State में, तो तेलंगाना State के government medical college की, अ, जो, अ, fees होती है उसी fees पर ये जहां की private medical college है वो government की seat ऑफर करती हैं। ऐसे ही आंध्र प्रदेश में है और पंजाब में भी जो private medical college हैं उनमें government seat से आदेश को छोड़ करके government medical की थोड़ी सी government से इनकी private की fees ज्यादा होती है, लेकिन इनमें सीटें अवेलेबल हैं पंजाब में private medical college में government seat. अभी त्रिपुरा की बात करें तो त्रिपुरा medical college में भी जो private कॉलेज है उसमें government seat अवेलेबल है। वेस्ट बंगाल में भी अवेलेबल है, हालांकि वेस्ट बंगाल की जो fees है वो काफी महंगी पड़ती है, यहाँ 18 लाख पर ईयर के समथिंग है, लेकिन यहाँ 6 लाख में उनके state quota के candidate in private medical college में government seat पर admission ले सकते हैं। हिमाचल में भी state quota होता है, हिमाचल में एक ही कॉलेज है महर्षि मार्कंडेश्वर, तो इसमें भी state quota है, मैनेजमेंट की fees अलग है और state quota की fees अलग है, तो इसमें भी State के कैंडिडेट admission ले सकते हैं। झारखंड में भी एक private medical college है जिनमें seat तो है state quota के लिए, लेकिन fees है में, लेकिन यहाँ टाटा मणिपाल में यहाँ स्कॉलरशिप दी जाती है State के कैंडिडेट को। यहाँ 50% जो seat है यहाँ रिजर्व है Deemed University में, टाटा मणिपाल में, वो कम fees पर उपलब्ध है झारखंड State कैंडिडेट के लिए। पौंडीचेरी में भी ऐसा है, पौंडीचेरी के private medical college में State कैंडिडेट को यहाँ government seat पर admission दिया जाता है। तो इस प्रकार से ये State हैं जहां के private medical college में government seat पर admission मिलता है। लेकिन मैं आपको यहाँ एक चीज ये बता दूं कि यहाँ private medical college में government seat पर यहाँ के डोमिसाइल कैंडिडेट को ही admission मिलता है। इन State के जो रहने वाले हैं उन्हीं को अपने State में admission मिलता है, अदर State कैंडिडेट को government seat पर कभी भी admission नहीं मिलता है। महाराष्ट्र और एमपी State ऐसे हैं जहां पर स्कॉलरशिप दी जाती है। स्कॉलरशिप का मतलब महाराष्ट्र State में जो ओबीसी, एनटीडी, एनटीसी, एनटीबी, या फिर S C S T candidate हैं, उनको यहाँ fees में 50 परसेंट का रियायत दिया जाता है। हालाँकि जनरल कैटेगरी को fees में रियायत नहीं दी जाती है। और एमपी State में दो प्रकार की स्कॉलरशिप स्कीम होती है, एक मेधावी छात्र योजना होता है और एक दूसरी जन कल्याण योजना होती है, जिनकी fees माफ हो जाती है। लेकिन यहाँ पर इन दोनों State में State के कैंडिडेट ही admission ले सकते हैं, अदर स्टेट कैंडिडेट इनमें admission नहीं ले सकते, क्योंकि ये दोनों ही क्लोज State हैं। अभी मैं आपको इन State के अलावा और स्टेट वाइज डिटेल बता देता हूं। उत्तर प्रदेश State, यहाँ private medical college है, अदर State के कोई भी कैंडिडेट admission ले सकता है। उत्तर प्रदेश State में कोई state quota नहीं है यहाँ के private medical college में। तो उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट अगर बाहर कहीं admission लेना चाहते हैं तो सेमी government के नाम से कोई चीज नहीं है, इन कैंडिडेट को सेमी government के नाम से कोई लाभ नहीं मिलेगा। ऐसा ही हरियाणा State में है। हरियाणा State में हालांकि state quota के लिए सीटें जरूर हैं, लेकिन fees सेम ही पड़ती है, चाहे अदर स्टेट कैंडिडेट हो चाहे हरियाणा State का कैंडिडेट हो, लेकिन इनके लिए भी कहीं भी सेमी government का नाम से कोई चीज नहीं है। इनके State में एक ही कॉलेज है जो मैंने आपको बताया, अग्रसेन अग्रोहा, वही कॉलेज में यहाँ के स्टूडेंट admission ले सकते हैं, लेकिन उसकी जो कट ऑफ जाती है वो government से भी ज्यादा जाती है। अब बिहार State की बात करें तो बिहार State के private medical college में भी अदर स्टेट कैंडिडेट admission ले सकते हैं। हालांकि यहाँ पर तीन माइनॉरिटी कॉलेज हैं, केएमसी कटिहार है यहाँ पर, इसके बाद में मधुबनी है, ये दो मुस्लिम माइनॉरिटी के कॉलेज हैं जिनमें मुस्लिम कोटा यहाँ अवेलेबल है, और एक तीसरा कॉलेज माता गुजरी है जिसमें सिख माइनॉरिटी के कैंडिडेट यहाँ admission ले सकते हैं। बिहार ओपन टू ऑल है, अदर स्टेट कैंडिडेट यहाँ admission ले सकते हैं। यहाँ के कैंडिडेट्स के लिए जो seat रिजर्व है private कॉलेजेज में उन पर भी fees सेम है यहाँ पर, इसलिए अदर स्टेट कैंडिडेट के साथ में इनमें उनसे अलावा कोई फायदा नहीं होता है बिहार State के कैंडिडेट को। उत्तराखंड State में भी यही है, उत्तराखंड State में जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं उनकी जो जितनी fees होती है उतने ही उत्तराखंड State के कैंडिडेट को यहाँ fees लगती है। हालांकि seat इनकी रिजर्व है यहाँ पर private medical college में। दिल्ली और आसाम में कोई private medical college नहीं है, यहाँ सिर्फ government medical college है, इसलिए अदर State में सेमी government का कोई इनको admission का और कहीं अपने State में ऐसा कुछ भी नहीं मिलता है admission इस seat पर। अभी केरला की बात करें हम तो केरला State में भी private medical college में सीटें तो जरूर रिजर्व हैं, लेकिन fees में कोई अंतर नहीं है। उड़ीसा क्लोज State है, उड़ीसा में दो private medical college हैं, ये हाईटेक भुवनेश्वर और राउरकेला की दोनों की जो State की fees है वो वैसे ही कम है, ये क्लोज State है तो ये State के कैंडिडेट को ही मिलती है। जे में भी एक private medical college है जम्मू में, तो उसकी भी जो fees है वो जे के कैंडिडेट के लिए है, यहाँ भी अदर स्टेट कैंडिडेट admission नहीं ले सकता। बात करें हम छत्तीसगढ़ State की, तो छत्तीसगढ़ State में तीन medical जो private कॉलेजेज हैं उनमें अदर स्टेट कैंडिडेट admission तो ले सकते हैं, लेकिन state quota की seat पर admission नहीं ले सकते। इनमें state quota की seat अलग रिजर्व होती है, लेकिन fees दोनों की सेम है, state quota हो चाहे और अदर state quota हो, इससे fees में कोई फर्क नहीं पड़ता है। आसाम का मैंने बता दिया, यहाँ पर कोई medical college नहीं है। तो ये मैं सोचता हूं कि सेमी government का जो फंडा है, अभी लोगों में ऐसी भ्रांतियां फैल रही हैं कि आपको उस State के सेमी government में मिल जाएगा, यहाँ पर सेमी government में मिल जाएगा, आप उस State में इतनी fees पर इतने Marks पर admission ले सकते हैं। तो ये मैं सोचता हूं कि आपकी जो सारी भ्रांतियां हैं वो दूर हो गई होंगी, आपके सारे कंफ्यूजन इस वीडियो से दूर हो गए होंगे। अगर फिर भी नहीं होते हैं तो आप कमेंट्स में मेरे को लिख सकते हैं। और बाकी मैं आपको बता दूं कि कोई भी Counselling अपडेट होगी हमारे चैनल पर आपको ऑथेंटिक और सही समय पर सटीक जानकारी मिलेगी। हमारा गलत वीडियो अपलोड करके लोगों को भ्रमित करके व्यूज लेना कोई मकसद नहीं है, क्योंकि हमें व्यूज की कोई जरूरत नहीं है। आ, अभी तक ईश्वर ने ऐसा दे रखा है कि हम एक अभी तक सक्सेसफुल आदमी हैं अभी तक, और नहीं हमें ऐसे व्यूज की जरूरत है कि हम झूठे भ्रांतियां फैला के व्यूज गेन करें, क्योंकि इनकी जरूरत ही नहीं है। हमारा सिर्फ एक ही मकसद है, स्टूडेंट को सही समय पर सही जानकारी हमारे चैनल द्वारा दी जा सके। तो इसी सही जानकारी और सटीक इंफॉर्मेशन के साथ आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।